नमस्कार मेरे स्वास्त के सहयात्रियों उम्मीद करता हूँ आप सब लोग स्वास्त होंगे किसी भी बीमारी को ठीक करने के लिए या उसकी रोक्थाम करने के लिए सबसे जरूरी हिस्सा है कि आप बीमारी को थोड़ा समझें आपने नसों में खून की नसों में blockage के बारे में बहुत सवारा सुना होगा कैसे बनते हैं यह blockage नसों के अंदर और ऐसा कैसे होता है कि blockage असी परसंट नभी परसंट और इवन शत प्रित्षट blockage हो जाते हैं और मरीज को पता नहीं चलता आईए जानते हैं इन दोनों चीज़ों के बारे में हमारे शरीर में खून की नसों का एक पूरा जाल है यह जो खून की नसे हैं एक तरह से समझे कि यह पाइप की तरह है जैसे पाइप कहीं भी पानी पहुचाने के लिए हम यूज करते हैं उसी तरह खून पहुचाने के लिए और शरीर से हार्ट की तरफ दिल की तरफ खून वापस लाने के लिए यह खून की नसों का जाल है अभी हम जिन नसों में ब्लॉकेज की बात कर रहे हैं इनको हम आर्टरी कहते हैं या हिंदी में हम धमनी कहते हैं ऐसे यह आर्टरी ज्यादा प्रिशर पर खून को ले जाती है और हमारे शरीर के सारे अंगों में पहुंचाती है अगर हम समझने की दृष्टी से देखें तो जो हमारी आर्टरी होती है वो उसकी बनावाट कुछ इस तरह की होती है यह आप ऐसे समझें कि यह बाहर की सत्य है और यह अंदर की सत्य है इसमें से खून बहता है और इस अंदर की सत्य और बाहर की सत्य के बीचे मान स्पेशियों का एक लेयर होता है अगर इसको हम काट कर देखें तो यह हमें कुछ इस तरह का दिखाई अगर आप इसमें देखेंगे तो यह अंद्रूनी सतह है जिसको हम इंडोथीलियम कहते हैं बीच में मान स्पेशों का लेयर है और बाहर की कवरिंग यह इंडोथीलियम चुकि खून के डारेक्ट कॉंटेक्ट में आता है डारेक्ट खून को इसपर्श करता है इसलिए खून से यह इंडोथीलियम जो है यह अंद्रूनी लेयर जो है यह जो मैंने आपको बताई थी कि यह जो अंद्रूनी लेयर है जिसमें खून बहता है इसका स्वास्त कितना अच्छा है यही हमारे नसों में ब्लॉकेज बनने या ना बनने की सित्ति को तै करता है किसी भी तरह का नींद की कमी, आपका एक्सरसाइज की कमी, व्यायाम की कमी, अल्कोहॉल या तंबाकू का उप्योग, वजन का बहुत ज़्यादा बढ़ना, बहुत एक्सरसाइज या व्यायाम, ये सब चीजें इस अंदूनी सते की इंडोथीलियम के स्वास्ते को नलायत करती हैं। आपको ये जानके अश्चर होगा, कि हमारी जिस तरह हमारी बाहर की चमडी है, इसका टोटल एरिया जो है हमारे एक वैस्क के शरीर का केवल दो स्कॉाइर मीटर होता है, और अंदूनी जो इंडोथीलियम है, अगर हम नसों की सारी जाल को ओपन करके बिछा दें, तो इसका एरिया तीन हजार स्कॉाइर मीटर होता है, आप सूची कितना बड़ा, अगर स्कॉाइर फिट में कहूं मैं, तो 32,000 स्कॉाइर फिट के करीब करीब ये एरिया होता है, और इन सब का स्वास्त जो है, अंदर बेहने वाले खून के अंदर की तत्तों पे निर्भर करता है, क इस स्वास्त खराब होने से क्या होता है, इस स्वास्त खराब होने से अंदर जो इसकी जो नुकसांदे चीजों को बाहर निकलने से रोकने की क्षमता है, वो कम हो जाती है, तो जो कोलेस्टरॉल, जो चर्बी हमारे खून में बह रही होती है, वो इसमें से लीक होके यहां मांस्प्रिश्वार्ट इस फैक्टर में ने बताइए अगर नहीं किया तो यह कुलेस्टरॉल दिमें जमाह होने लगता है कि खून बहनुते हैं इसको इनक्रोज स्काइब लगता ईसको दबाने लगता हैं आप देखर Hai और यह दबाते बढ़ते शुरूमें केवल 25% एड्या को इंखोंच करता है फिर 50% एड्या को इंखोंच करता है और एक समय ऐसा आता है कि ये पूरा कोलिस्ट्रॉल या चर्भी जो है वह इतनी कठी हो जाती है कि ये नस्प नस्प बैहने這 का रास्तप है वो पूरा बंद हो जाता है जब इस तरह के स्थिति आती है तो इसको हम 100% ब्लॉकेज कहते हैं अब अगर हम कट सेक्शन में समझने की कोशिश करें यह ब्लॉकेज पहले थोड़ी सी कोलेस्ट्रॉल जमा हुए यह जो पीले कलर में दिख रहा है यह वास्तों में जब हम खोल के देखते हैं अंदर तो ठीक इसी तरह के पीले रंकाई यह के चर्बी होती है कोलेस्ट्रॉल जिसको हम बोलते हैं फिर यह थोड़ा सा ज्यादा बढ़ा फिर दिमें दिमें यह जो अंदर खून बहने का एरिया है कम होता जाता है पिर यह आल्मोस्ट आधा रह गया अल्मोस्ट 75% एरिया इनकुरोच कर लिया किवल 25% एरिया इसका स्वास से निर्धारित होता है हमारी दिन चर्या से हमारे तनाओ से तनाओ का लेवल कैसा है हमारी नीन का की सिती कैसी है और हमारे हेल्दी हैबिट्स कैसी हमारा खान पान कैसा है खून में बहने वाले अधिक कोलेस्ट्रॉल की मात्रा या तनाओ के जो होते हैं जिने करने शुरू हो जाते हैं तो ये गती इतनी धीमी होती है कि हमारा शरीर ये बात समझ नहीं पाता कि खून की लगातार सप्लाई में कमी होती जा रही है और उसका एक नैचुरल एडजस्ट्मेंट आसपास की नसों से होता जाता है जिसको हम को लैटरल फ्लो कहते हैं तो क्या होता है कि जो में हाइवे है जो में नस है वो धिमे धिमे बंद होती गई और जो आसपास की पग्रंडियां है उनसे सप्लाई जारी रही अब इसका नुकसान यह होता है कि जो फुल फ्लेश सप्लाई आनी चाहिए जो पूरी सप्लाई होनी चाहिए वो सप्लाई बंद हो अब केवल काम चलाओ विवस्था चल रही है। इससे किसी भी अंकी फुल फंक्शनल कैपड़ी होती है जो पूरी कार करने के शमता होती है, वो कम हो जाती है। और केवल जीवन को सस्टेन करने के लिए केवल जिन्दा रहने के लिए जितनी आवश्चक्त है कि उतनी है इनर्जी वो अचीव कर पाता है वो अटेन कर पाता है अब ये ब्लॉकेज दिमाग की नसों में भी बन सकते हैं हार्ट की नसों में भी बन सकते हैं हमारी मेन जो महा जितने धीमे धीमे ब्लॉकेज बनेंगे आपको लक्षन उतने कम आएंगे और जब ये ब्लॉकेज बहुत एक्स्ट्रीम पे पहुंच जाते हैं 70%, 90%, 80% या 100% तब जाके आपको काम करने में ठाकान होना या उस अंग में जैसे दिमाग में अगर ये ब्लॉकेज बन रहा है तो हलका फुलका लक्षन के सिम्टम आना है या भूल जाने की बिमारी हो जाना या अगर किड्नी में आ रहे हैं तो आपका किड्नी फंक्षन थोड़ा सा डिरेंज हो जाएगा तो कहने का मतलब ये है कि ये अंदर ही अंदर ये ब्लॉकेज बहुत बढ़ जाते हैं और हमें पता नहीं चलता है अगर ये ब्लॉकेज अचानक बन जाए अचानक ये 50% से 100% में तबदिल हो जाए तो हमारे शरीर को एक जटका लगता है और वो एक मेजर एटैक की तरह बिहेव करता है इस विशे में मैं अगले वीडियो में बात करूँगा तो बेसिकली ये है कि खून की सप्लाई जब कम होने की दर धीमी होती है तो हमारे शरीर को पता नहीं चलता नुकसान काफी हो चुका होता है उसके बाद हमें पता चलता है जब खून सप्लाई होने की दर अचानक घट जाती है तो हमारे शरीर को तुरन पता चल जाता है में उसको भी कम जो करता जाता है और वह पती पापडी की तरह बन जाता है जैसे चुने की पुट है जड़ासा हाथ लगा और तूट जाती है प्रट जाती है तिक उसी तरह पत्ली पपडी बन जाती है और फिर जैसे आपको 70 परशेंट ब्लॉक Dollos और अचानक कभी किसी कारण से BP बढ़ा, किसी कारण से कोई stress हुआ और वो पपड़ी BP बढ़ने के वज़े से अचानक खून का flow बढ़ा और वो पपड़ी टूट गई और उसमें से अंदर जो भी कोलेस्ट्रॉल है वो बाहर आ गया और आपकी नस जो 70% थी 75% थी वो अचान और उनकी जान तक चली जाती है अभी रिसेंटली हमने बहुत सारे बड़े सेलिब्रिटी की डेथ की मृत्यू के बारे में समाचार में अवगत हुए होंगे आप लोग ऐसा क्यों होता है और हार्ट अटैक या लकवे का अटैक इस कोलेस्ट्रॉल के डिपोजिशन से कैसे हो जाता है यह हम अगले वीडियो में जानेंगे आज के वीडियो में हमने यह जाना कि ब्लॉकेज किस तरह बनते हैं और इनमें इनके बनने की दर जो है वो कैसे डिसाइड करते हैं कि सिम्टम्स हमें जो लक्षण है वो कितनी जल्दी आएंगे या कितनी देर से आएंगे फिर मिलेंगे किसी नई स्वास्यात्रा पर तब तक के लिए नमस्कार